Guys JK Loan Job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए JK Loan Job चैनल को और पाते रहे रोजाना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में, ठीक है। तो चलिए आपकी बॉटनी स्टार्ट करते हैं, जो कि एंट्रेंस एग्जाम में अक्सर आपसे पूछा जाता है, ठीक है। शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन विषाणुओं पर लागू नहीं होता है? Which of the following is not applicable to viruses? बताइए। आपके ऑप्शन है कि होस्ट सेल के बाहर निष्क्रिय क्रिस्टलीकृत किए जा सकते हैं या फिर एंटीबायोटिक से अप्रभावित कार्य में गैर विशिष्ट। इंग्लिश का सहारा आप ले सकते हो। Inactivate outside host cell, can be crystallize, unaffected by antibiotic, non specific in action. बताइए गाइस कौन सा ऑप्शन सही है, क्योंकि उसके बाद हम आ, हम आपको राइट ऑप्शन बताएंगे इसका। लगा लिया होगा टिक्का आपने तो। सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कार्य में, कार्य में गैर विशिष्ट, non specific in action. Next, आवर्त बीज यानी कि एंजियोस्पर्म के गुरु बीजाणुधानी का सामान्य नाम क्या है? What is the common name of megasporangia of angiosperm? भ्रूणथैली, बीजांडासन, अंडाशय या फिर बीजांड। बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। सो गाइस इसका राइट ऑप्शन होगा आपका ओविल्स यानी कि बीजांड, ठीक है। नेक्स्ट, भूक्षरण के प्रभाव क्या है? What are the effect of soil erosion? केवल अकाल, केवल आकस्मिक बाढ़, केवल जलाशयों का अवसादन या फिर उपयोग सभी। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका उपयोग सभी, यानी कि केवल अकाल भी है, बाढ़ भी है, जलाशयों का अवसादन भी है, उपयोग सभी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, ग्लूकोज से पायरुविक अम्ल में रूपांतरण की प्रक्रिया का क्या नाम है? What is the name of process of conversion of glucose to pyruvate acid? Electron transport, TCA चक्र, ग्लाइकोलिसिस, ग्लूकोजेनेसिस। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका सिंपल सा ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। ग्लाइकोलिसिस आप इसको बोल सकते हो, ग्लाइकोलाइसिस। अगला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, रोजाना आपको मिलते रहेंगे आपको, तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना है।
इन्फ्लुएंजा एक विषाणु के कारण होता है जो अंडाकार या गोलाकार हो, होते हैं जिनमें निहित होते हैं। Influenza in cause by virus that is in oval और round shape and contain. Protein से संबंध दोहरे अवध आरएनए, प्रोटीन से संबंध दोहरे अवध डीएनए, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के एक आंतरिक कुंडलित कोर से आरएनए या फिर प्रोटीन से संबंध एकल अवध डीएनए। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के एक आंतरिक कुंडलित कोर से आरएनए। ठीक है, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के। ठीक है, अगला क्वेश्चन, एक शुद्ध प्रोटीन अणु में सामान्य रूप से कितने सिरे होते हैं? How many end does a pure protein molecule normally have? विभिन्न सिरे, इनमें से कोई नहीं, चार सिरे, दो सिरे। सिंपल सा आंसर हो जाएगा इसका, दो सिरे, टू एंड्स। नेक्स्ट, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिनमें जगत के पांच वर्गीकरण फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन का प्रस्ताव किया गया था। Name the scientist who proposed the five kingdom classification. Hugo de Vries, Robert Hooke, Robert Brown, Whittaker. Right option is Whittaker. Whittaker इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। आपको तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना है। इसी प्रकार के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रोजाना आपको मिलते रहेंगे। मुक्त रूप से तैरने वाले पौधों को पहचान पहचाने जो जलक्रम के संक्रमण समुदाय यानी कि ट्रांजिशनल कम्युनिटी पर कब्जा करते हैं। Identify the free floating plants which occupy the transitional community by hydroxyl. Marsilea, Nymphaea, Typha, Lemna. पहले तो आप लगाओ टिक ताकि आपको टिक लगाना आ जाए, नहीं तो आप एंट्रेंस एग्जाम में गलती करके आओगे, क्योंकि यहाँ पर प्रैक्टिस नहीं होगी ना आपकी टिक लगाने की। किसी पर भी लगा दो गाइज आप तो, इस पे, इस पे, इस पे चार ऑप्शन है किसी पर भी, ताकि आपको अपनी गलती का एहसास हो जाए। यहाँ यही गलती अगर आप वहाँ करोगे ना एंट्रेंस एग्जाम में, तो वहाँ पर तो आपका रिजल्ट में सौ होगी, बट यहाँ इस यहाँ अगर वीडियो में करोगे तो आप सीखोगे कुछ ना कुछ। ठीक है, लगा दिया होगा आपने। लेमना इसका राइट ऑप्शन होगा। अब ईमानदार से बताना किसका सही था किसका गलत था। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, दो से तीन बार वीडियो को देख लेना, अगर गलत है तो ये पनिशमेंट आपको दी जाती है। अगर सही निकला तो बहुत बहुत धन्यवाद।
अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिकी तंत्र में ट्रांसयूपेशन कहाँ होता है? Where does eutrophication take place in the ecosystem? Desert यानी कि मरुस्थल में, ड्राईलैंड शुष्क भूमि, वाटर बॉडी जल निकाय, ग्रासलैंड यानी कि घास स्थल में। कहाँ पर होती है पारिस्थितिकी तंत्र में सुपोषण? सो सिंपल, जल निकाय में, वाटर बॉडी में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन तो सारे इंपॉर्टेंट है गाइस आपके लिए। वर्तिकाग्र और परागकण के बीच रासायनिक स्वाद को पहचानने में मदद करता है कौन करता है? The chemical dialogue between stigma and the pollen grain help to recognise antipodal, pollen tube, sperm nucleus, right pollen. Right option is right pollen. Okay, next, आवृतबीजी के परागकणों को बिना किसी क्षरण के जीवाश्म के रूप में अच्छी तरह से संरक्षित क्यों किया गया? माइक्रोपाइल की उपस्थिति, स्पोरोपोलेनिन की उपस्थिति, आवरण की उपस्थिति, अंतःचोल की उपस्थिति। राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका स्पोरोपोलेनिन की उपस्थिति। नेक्स्ट, कौन सा ऊतक पेरिडर्मा का निर्माण करता है? Which tissue produce periderma? Cork cambium, vascular cambium या फिर आपका सेकेंडरी कॉर्टेक्स या फिर procambium. Right option is cork cambium. Next, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एंजाइम के विषय में असत्य है? Which of the following statement is incorrect about the enzyme? यानी कि ये क्वेश्चन आपकी नॉलेज चेक करना चाहता है कि आपको एंजाइम के बारे में कितनी नॉलेज है। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम में। सो, इसका ऑप्शन है एंजाइमों को अधिकतम गतिविधि के लिए अनुकूलन पीएच की आवश्यकता होती है, एंजाइम उच्च तापक्रम पर विकृत हो जाते हैं, अधिकांश एंजाइम प्रोटीन होते हैं लेकिन कुछ लिपिड होते हैं, या फिर एंजाइम अपने क्रियान्वयन में विशिष्ट होते हैं, यानी कि enzyme are specific in their action. कौन सा आपको असत्य लग रहा है, इनकरेक्ट लग रहा है, बताओ। पहले तो आपको करेक्ट वाला मालूम होना चाहिए तभी तो आपको आएगा ना। तीन तो इसमें करेक्ट है और एक इनकरेक्ट है, तो ये आपको बताना है।
लगाओ टिक, लगा दिया। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा अधिकांश एंजाइम प्रोटीन होते हैं लेकिन कुछ लिपिड होते हैं, ये बात गलत है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। यानी कि एंजाइम के बारे में ये जो आपने बाकी की बातें पढ़ी ना, ये तो याद रख लो कि एंजाइम को अधिकतम गतिविधि के लिए अनुकूलन पीएच की आवश्यकता होती है, ये बात सही है। एंजाइम उच्च तापमान पर विकृत हो जाते हैं, हाई टेम्परेचर पर विकृत हो जाते हैं, ये भी सही बात है, क्योंकि गर्मियों में आपने देखा होगा जब आप खाना खाते हो, खाना खाते हो अगर कुछ ज़्यादा ही खा लिया होता है तो डाइजेस्ट नहीं होता है गर्मियों में, क्योंकि गर्मियों पर एंजाइम अच्छे काम नहीं करते। खाना तो एंजाइम ही पचाएगा ना, ठीक है। अगर काम ही करना बंद कर देंगे एंजाइम तो आपका खाना कैसे पचेगा, नहीं पचेगा। ऐसे में पेट दर्द, उल्टी ऐसी शिकायत होती है, क्योंकि उच्च तापमान के कारण खाना पचा नहीं है, ठीक है। सर्दियों में तो वैसे भी पच जाता है आपको, कोई दिक्कत नहीं है। और चौथा ऑप्शन भी सही है कि एंजाइम अपने क्रियान्वयन में विशिष्ट होते हैं, ठीक है। ताला चाबी सिद्धांत आपने पढ़ा होगा। तो ये नॉलेज, ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और ऐसे क्वेश्चन मिलते रहेंगे। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना है आपको तो बस। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे में रंध्र को खोलने और बंद करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? Which of the following element play important role opening and closing the stomata in plant? Calcium, chlorine, phosphorus, potassium. Right option is potassium, ठीक है। सो पोटेशियम तत्व पौधों में रंध्र को खोलने और बंद करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका, ई कचरे के उपचार के लिए कौन सी कारगर विधि है बशर्ते इसे पर्यावरण अनुकूल तरीके से किया जाए? सुधारक, नवीनीकरण, पुनर्चक्रण यानी कि रिसाइकल या फिर रिड्यूसिंग अपचायक। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका पुनर्चक्रण यानी कि रिसाइकलिंग। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन तो रोजाना मिलते रहेंगे, आपको घबराना नहीं है, ठीक है। चरम स्थितियों में उनके जीवित रहने के आधार पर यूबैक्टीरिया में विभिन्न आद्य बीजाणु की मुख्य विशेषता क्या है? सो गाइज अभी तो आपके लिए पीडीएफ लिंक भी देना है फिजिक्स के नोट्सों का, ठीक है। ये तो 15 तक तो हमने कर लिया एमसीक्यूज, एमसीक्यूज तो हमारे हो गए आज के, ठीक है। अब रही बात नोट्स की, तो नोट्स इंग्लिश और हिंदी में दोनों के लिए आपको देने हैं। तो चलिए कैसे नोट्स हैं हम आपको दिखा देते हैं। सो गाइज ये है फिजिक्स के नोट्स इंग्लिश मीडियम वालों के लिए और हिंदी मीडियम वालों के लिए भी है, ठीक है। बहुत ही अच्छे हैं, देख सकते हो आप।
सब कुछ इसमें लॉ ऑफ कंजर्वेशन सब कुछ दिया हुआ है, यानी कि आपका लेसन फर्स्ट और सेकंड और थर्ड तीनों के लिंक आपको, यानी कि एक लिंक है उसको ओपन करोगे ना, हम सब आपको बताएंगे सारा क्राइटेरिया भी, ये देख पा रहे होंगे ना आप, ठीक है। तो ये सब हिंदी मीडियम, ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए, ठीक है, सब कुछ मिलेगा इंग्लिश मीडियम में आपको। ये देखिए इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बट उसको कैसे किस प्रकार से मैनेज करना है उसको हम आपको सिखाएंगे। अब हिंदी का भी हम आपको दिखा देते हैं। ये है हिंदी का पीडीएफ, ठीक है, फिजिक्स चैप्टर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों के लिए। अब ऐसे देखो इंग्लिश मीडियम का लिंक, हिंदी मीडियम का लिंक, ऐसे तो आपके बहुत सारे लिंक हो जाएंगे, first second third part, first second third part, six link होते हैं, बट आपको नीचे एक लिंक मिलेगा, उस पर आप सीधे वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। वहां पर आपको वेबसाइट कैसे है हम आपको दिखा देते हैं। लिंक एक ही मिलेगा नीचे, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का पृष्ठ ओपन होगा। सो गाइस, जैसे आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करोगे तो हमारी ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी और इस पर जैसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे नीचे तो ये लीजिए आपको ये सारे पीडीएफ यहाँ पर आपको मिल जाएंगे एक ही जगह पर। देख पा रहे होंगे ये हिंदी मीडियम वालों के लिए part first, part second, part third chapter यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला सब कुछ आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपको इंग्लिश मीडियम वालों के लिए part first, second, electrostatic chapter वाला, ठीक है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए डाउनलोड कर लीजिए पीडीएफ फाइलों को और अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए। ओके, धन्यवाद।